अब बाबा का पिश्वारा पुलिस वाला कर दिया लाल है अगले पांस साल जो मोदी जी होंगे ना वह जो नो सार में वह उसका डबल काम होगा यह आप मान करके आई बास ही बोले भाई साब पहले एक चमच खाते थे यह देखिए एक चमच गोबर आप मोदी जी फिर से अगर इस बाद से किसी को बुरा लगा तो मैं उसके लिए शमा मांग का हूँ बस हावा निकल गई ना हावा नहीं हुदा भाई साब बाबा जो है ना पमचर हो गया है बाबा बाबा बाबाल है उसके बाद कर रहे हैं कि बाबा का हो गया बूरा हाल है खैर भाई साब बाबा को रखते अब साइड में बाबा के भक्तों का ले लेते हैं अगले पांस साल जो मोदी जी होंगे ना वह जो नौ साल मी वह ना उसका डबल काम होगा यह आप मान करके रखेएगा यह बास ही बोले भाई साब पहले एक चमच खाते थे यह देखिए एक चमच गोबर आप मोदी जी फिर से आएंगे तो तुम लोग फिर दो चमच बोलते कि जितने भी अनभक्त हो किरप्या गोबर खाना ठोड़ दो और खानी पर घ्यान दो यह दिकत बस यतनी है कि राहुल गंदी जब आजाएगा न तो इन लोग का गोबर खाना जो है न बंद करवा देगा तो यह लोग जो है न बेरोजगार हो जाएगा इसलिए नह जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ एक काम करतू उससे अच्छा जो होना हग दे जब भी देखेंगे भाई कि टेम बकरी के तरह मिम्याता ही रहे वह देगा राबल गांधी को वोट जो घटा है और जो समझदार है वो बीजेपी को ही चुनेगा आप कहां थे जानी बाबा कहीं पे दुपक के जो है न गोबर खा रहे थे भाई साब गोबर खाने वाला जो है समझदार हो गिया अच्छा खाने खाने वाला जो है गधा हो गिया पता है वा मेरे अनभक्तो तुमको तो 64 मुक्तों की सलामी बननी चाहिए भाई नहीं तो भारत अतन का टूकरा मिलना जी तुमको अच्छा भाई साब अनभक्तों का हाल ना बिल्कुल कटपा जैसा हो गया है जिसको पता है गलत हो रहा है पर गुलामी के कारण जो है ना कुछ बॉल नहीं पारा है पर का कर सकते हो कुछ भी नहीं कर सकते हो का की सब को जो यह ना एक चमर्स का असर है यह देखिए एक चमश गोबार ? सब वीडियो को यहीं पर करते हैं मैं आप चैनल के नहीं तो सब्सक्राइब करके बिलेकर दबा दीजिए मिलते हैं इसी किसी नेक्स व्डियो योगते के ट्रा बैबाई